आज भारत के इतिहास का एक ऐसा दिन है जब भारत के इतिहास की आयरन लेडी आदरणीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हमारे बीच नहीं रहे। रुआंसा भरा भारत का वो दिन आज भी भारतीय इतिहास में कहीं ना कहीं दर्ज है और हर जेहन में इंदिरा गांधी का नाम आज भी उसी रूप में लिया जाता है। जब भी भारत बांग्लादेश का युद्ध हो या भारत की विदेश नीति मजबूत करने का वक्त हो या भारत में गिरती अर्थव्यवस्था में एक नया आयाम देने का काम हो, वो तमाम काम इंदिरा गांधी ने किए। आइए, अभी हम कांग्रेस भवन में हैं, आइए जानते हैं यहाँ के कुछ नेताओं से इंदिरा गांधी की विशेष बातें। हमारे साथ शांति स्वामी जी हैं जो कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष हैं, आइए उनसे भी कुछ जानते हैं इंदिरा गांधी के बारे में। मैडम, इंदिरा गांधी के बारे में सबसे अगर फेमस कहा जाए तो भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान का वो युद्ध अभी भी सबों के जहन में है, तो उनमें इंदिरा गांधी की कितनी भूमिका थी, एक प्रधानमंत्री किस तरह से उस युद्ध को निपटा रहा था?
इंदिरा गांधी महिला होते हुए भी वह आयरन लेडीज थी और अपना देश ही नहीं विदेश में भी वह दुर्गा के रूप से जानी गई और इंदिरा जी जो सोचती थी वही करती थी। इच्छा शक्ति उनकी बहुत मजबूत थी, इसीलिए वो तो पाकिस्तान बांग्लादेश, बांग्लादेश को पाकिस्तान से आज़ाद की। मैं उदाहरण देना चाहती हूँ, इंदिरा गांधी ही बैंक के राष्ट्रीयकरण की, बड़े बड़े घरानों को समाप्त करने की अहम भूमिका थी। आज जो भी लोग कहते हैं, जो कांग्रेस जो करके गया और इंदिरा गांधी हो, राजीव गांधी, जो भी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री नेहरू जी, वह देश को आत्मनिर्भर बनाने में अहम भूमिका रही। आज लोग देश को बेचने पर लगे हुए हैं, इसलिए मैं कहना चाहती हूँ, इंदिरा गांधी के अगर रास्ते पर हम चलें तो देश और आत्मनिर्भर होगा और आगे बढ़ेगा। आज लोग जो ये इतना जो ऑनलाइन काम हो रहा है लॉकडाउन में, ये किसका then है? कांग्रेस का then है। यह then है पूर्व स्वर्गीय राजीव गांधी का है। इसलिए मैं अभी चुनाव का समय है, मैं कहना चाहती हूँ कांग्रेस पार्टी शहादत की पार्टी है। कांग्रेस पार्टी ने तीन गांधी को खोया, राष्ट्रपति राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, स्वर्गीय इंदिरा गांधी, राजीव गांधी। और आज बेगुसराय जहां आप बैठे हुए हैं, जो कांग्रेस पार्टी श्री बाबू दे के गए, वह कोई अभी तक नहीं दिया है। कांग्रेस पार्टी का ही then है जो सिमरिया पुल से लेके रिफाइनरी, फर्टिलाइजर, जो भी आज बरौनी डेयरी फार्म, जो भी विकास का काम हुआ है कांग्रेस पार्टी किया। आज जो सरकार अभी पंद्रह साल है, एक हमारे जो नवयुवक साथी है, एक भी फैक्ट्री नहीं है। अगर हमारा पार्टी का सरकार रहती तो निश्चित रूप से फैक्ट्री खुलती, रोजगार दिया जाता, हमारे युवक, हमारे दलित, किसान, मजदूर बाहर नहीं जाते, यहाँ ही काम करते। आप लॉकडाउन में देखे होंगे कितना मजदूर भाई, गरीब, दलित कितने रास्ते में ही रह गए। तो मैं आज इंदिरा गांधी को, वह अभी भी अमर है, अमर रहेगी, क्योंकि उनके, उनका कोई भी प्रधानमंत्री बने उनका कोई जोड़ा नहीं है। वह अटल बिहारी वाजपेयी स्वर्गीय ने कहे थे यह दुर्गा है, पार्लियामेंट में बोले थे, इसलिए वो दुर्गा सही में वह इंदिरा गांधी स्वर्गीय दुर्गा की रूप थी।
हमारे साथ कांग्रेस सेवा दल के प्रदेश अध्यक्ष रामानंद सिंह जी हैं। सर, कांग्रेस के समय में जो इंदिरा गांधी ने किया, आज उनकी पुण्यतिथि है, और जो इंदिरा गांधी ने काम किया, कौन-कौन से ऐसे काम हैं जो ऐतिहासिक रहे हैं इंदिरा गांधी के समय में?
सबसे पहले तो उन्होंने बैंक का राष्ट्रीयकरण किया, जो एक ऐतिहासिक था। दूसरी बात है कि उसने, उन्होंने पाकिस्तान को दो टुकड़े में करके बांग्लादेश और पाकिस्तान को अलग किया, जो दुनिया के लिए ऐतिहासिक है। उन्होंने तमाम गरीबों के लिए जो एक मिशन चलाया कि बैंक से तमाम गरीब भी उस समय बैंक से बड़े पूंजीपति ही ले सकते थे, उससे कारोबार कर सकते थे, लेकिन उन्होंने सामान्य जन के लिए बैंक को राष्ट्रीयकरण करके दिया, जो एक ऐतिहासिक है।
अभी भी लोगों के जहन में इंदिरा गांधी किस रूप में याद करते हैं आप लोग?
हम लोग उन्हें देवी के रूप में याद करते हैं, जैसे हिंदू पूजा में काली का, दुर्गा का, लक्ष्मी का, सरस्वती का करते हैं। ये कलयुग की दुर्गा थी और हम लोग दुर्गा के रूप में उन्हें मानते हैं।
हमारे साथ सच्चिदानंद सिंह जी हैं, प्रवक्ता व महासचिव हैं कांग्रेस के। तो आइए इनसे भी जानते हैं, इंदिरा गांधी को समर्पित करते हैं इंदिरा गांधी की कुछ यादें। सर, वर्तमान विदेश नीति और इंदिरा गांधी जी की विदेश नीति में क्या फ़र्क देखते हैं और उसको कैसे देखते हैं?
वो जो विश्व नेत्री थी और जो भी पॉलिसी डिसाइड करती थी वो भारत के सुरक्षा के नीतिगत जो सुविधाजनक हो वो करती थी। जैसे उन्होंने क्या कहते हैं, रूस के साथ सैन्य संधि किया, इसलिए किया कि मेरा सरकार, मेरी व्यवस्था उतनी डेवलप नहीं है जो हम क्या कहते हैं विश्व के अन्य सैनिकों के साथ हमारी लड़ाई हो सके, जैसे चीन में हमारी हार हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। तो उन्होंने इसलिए बनाया, सैन्य संधि किया कि उसके तहत हमारा आणविक हथियार, हमारा सेना डेवलप कर सकेगा, उसके कैटेगरी का आ सकेगा, चाहे विश्व की कोई भी शक्ति हमको आंख नहीं दिखा सके। इसलिए उनका विदेश नीति आज के विदेश नीति के परिप्रेक्ष्य में बहुत आगे था, उनकी सोच बहुत आगे थी।
सर, वर्तमान में भी निजीकरण हो रहा है, लेकिन इंदिरा गांधी के समय में राष्ट्रीयकरण हुआ, तो इसमें कितना फ़र्क देखते हैं और कौन अच्छा था?
इंदिरा गांधी या कांग्रेस की नीतियाँ जो बनती है वो गरीबों के हित के लिए बनती है। गरीबों के हित के लिए उस समय उन्नीस सौ उनहत्तर में जब इंदिरा गांधी पावर में थी, प्रधानमंत्री हमारे देश की थी, तो प्रीवी पर्स को उन्होंने समाप्त किया। प्रीवी पर्स ज़मींदारों को ज़मीन जो दिया हमारे सर, माने भारत सरकार को रिटर्न दिया, अपनी ज़मींदारी दिया, उसके अगेंस्ट में उसको रॉयल्टी मिलता था। उस रॉयल्टी को उसने ख़त्म करके गरीबों को संदेश दिया कि हम पूंजीपति के फेवर में या क्या कहते हैं बड़े बड़े कैपिटलिस्ट के फेवर में नहीं है, हम गरीब के साथ हैं और गरीब के साथ नीतिगत व्यवहार करेंगे। उन्होंने जितने भी पूंजीपति बैंकर्स थे, पूंजी प्राइवेट लोगों ने बैंक खोल रखा था, उसका पूंजी सहित राष्ट्रीयकरण करके विश्व को संदेश दिया कि हम भारत में गरीबी उन्मूलन का काम करेंगे और गरीब के साथ हर वक्त हमारी सरकार खड़ा रहेगी। इसके तहत उन्होंने निजीकरण किया, निजीकरण को राष्ट्रीयकृत करके भारत को उतना पूंजी और उसकी व्यवस्था दिया। आज की परिप्रेक्ष्य में हमारे नरेंद्र मोदी की सरकार है, ये है खाओ पकाओ भाग जाओ, यही हाल है इनकी। सारे लोगों ने आज तक देख लीजिए, कांग्रेस के सरकार में जितने भी पूंजीपति, जितने भी कर्जधारी पकड़ाए, चाहे हर्षद मेहता हो वगैरह वगैरह जितने भी लोग थे, सबको जेल की हवा खानी पड़ी। और इनके राज्य में जो भी लोग पूंजीपति थे, पैसा लिया, लोन लिया, फैक्ट्री लगाया ना लगाया, लेके आज विदेश में सैर कर रहे हैं। हमारे किसान का बेटा सरहद पर गोली खाता है और जितने भी यहाँ के क्या कहते हैं कैपिटलिस्ट हैं, उनका बेटा विदेश में मौज करता है हमारे गरीब के पैसा के आधार पे। यही इनमें और हम में फ़र्क है।
सर, इंदिरा गांधी के बाल्यकाल के बारे में बोलें तो कौन सी कहानियाँ अभी भी आप लोग पढ़ते हैं? बहुत बहुत।
बालकाल देखिए, इंदिरा गांधी तो ऑलरेडी वो क्या कहते हैं नेहरू जी की बेटी थी। उस वहाँ सिर्फ और सिर्फ भारत के हित की लड़ाई लड़ी जाती थी। नेहरू जी साधारण फैमिली से नहीं थे, उनको किसी चीज़ की कमी नहीं थी। आज़ादी की लड़ाई को लड़ना कोई उनके लिए ज़रूरी नहीं था, लेकिन उन्होंने भारत की, उनके जहन में भारत की चिंता थी, भारत के डेवलपमेंट की बात थी और उन्होंने अंग्रेज़ को विदा करने के लिए अपना कसम खाया कि हम करेंगे और उसके तहत उन्होंने लड़ाई लड़ी। उनका बच्चा भी पत्नी, पिता, बच्चे सारे लोग भारत की आज़ादी के लिए एक टूट थे कि नहीं हम लड़ेंगे, भारत को आज़ाद कराएंगे। और उसमें इंदिरा गांधी भी अहम रोल लगाई, अहम रोल में थी। उन्होंने नेहरू जी के ज़माने में उन्नीस सौ उनसठ में राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी हमारे कांग्रेस पार्टी का। वो क्या कहते हैं युवा वाहिनी तैयार की, वो क्या कहते हैं कि बंदरी सेना तैयार किया, इंदिरा सेना तैयार किया, उसकी तो अहम रोल थी। उन्होंने हर वक्त नेहरू जी से सीखा कि हम भारत की जनता का सेवा किस ढंग से करेंगे और उसका आधार तैयार किया अपने प्रधानमंत्री काल में, जो आज उस आधार पे भारत विश्व के प्रथम आठ दस देश जो हैं उनके साथ खड़ा भारत मिल रहा है, तो श्रीमती इंदिरा गांधी की देन है।
हमारे साथ अभी अवनीश जी हैं जो बिहार किसान कांग्रेस के संयोजक हैं। आइए जानते हैं कि इंदिरा गांधी के आखिरी क्षण के बारे में कि कौन सी बातें हैं जो अभी भी कांग्रेस पार्टी के और आम लोगों के जहन में इंदिरा गांधी के आखिरी क्षण की यादें हैं।
संपूर्ण जीवन राष्ट्र को अर्पण कर दिया था इंदिरा जी ने। चूँकि वो नेहरू जी की पुत्री थी तो बचपन से देश, देशवासी, देश सेवा, इन सारे चीज़ों से वो भली भांति परिचित थी। और स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान नेहरू जी जब जेल जाते थे तो वो जेल से अपनी बेटी प्रियदर्शनी को पत्र लिखा करते थे। इंदिरा जी को वो प्रियदर्शनी भी कहते थे। तो देश सेवा उनके रग रग में था। और शास्त्री जी की असमय मृत्यु के बाद जब देश की बागडोर इंदिरा जी के हाथों में आई तो अपनी दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति के कारण उन्होंने अनेक ऐतिहासिक और साहसिक फैसले किए। जैसे संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से निकालकर विधिक अधिकार बनाना, निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण करना, राजाओं को मिलने वाले विशेष सुविधाओं और प्रीवी पर्स को समाप्त करना, इस ढंग से बहुत सारे फैसले थे। पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान को राजनीतिक रूप से, चूँकि भौगोलिक रूप से तो अलग था ही, राजनीतिक रूप से अलग कर देना, ये इंदिरा जी की बहुत बड़ी उपलब्धि थी। और जो संघर्ष था उनका परिस्थितियों के साथ, बहुत सारी ताकतें थी जो नवोदित भारत जैसे नवोदित राष्ट्र की उन्नति के मार्ग में बाधक बन रहे थे। तो वो संघर्ष जो इंदिरा जी का था, उस संघर्ष के मार्ग में उन्होंने कहा था कि मेरे शरीर के लहू का एक एक कतरा इस देश की एकता और अखंडता को समृद्ध करेगा। तो इंदिरा जी जैसा व्यक्तित्व न भूतो न भविष्यति, पूरा जीवन इस देश की सेवा में, देश की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए खपा दिया। और हमें गर्व होता है कि हम उस कड़ी का एक हिस्सा हैं। हमें गर्व होता है कि हम कांग्रेस पार्टी के सदस्य हैं। कांग्रेस पार्टी इंदिरा जी के बलिदानों से सिंचित है और समग्र भारतवर्ष इंदिरा जी का ऋणी है।
सर, वो घटना आज भी हमारे जहन में है, आपके जहन में हरमंदिर साहिब, उस समय स्वर्ण मंदिर एक बड़ा अकाल तख्त, दुर्भाग्यपूर्ण घटना रहा। उसके बाद इंदिरा गांधी की मृत्यु एक सिख बॉडीगार्ड ने की थी, जहाँ तक हम लोग जानते हैं। तो वो पूरा वाक्य क्या था?
व्यक्ति, संप्रदाय, धर्म, जाति राष्ट्र से ऊपर नहीं हो सकते हैं। इंसान को बचाइए, इंसानियत को बचाइए। जब इंसान ही नहीं रहेंगे, इंसानियत ही नहीं बचेगी, तो मंदिरों में घंटी कौन बजाएगा? मस्जिदों में अजान कौन देंगे? हर मंदिर में गुरबानी कौन सुनेगा? तो देश की एकता और अखंडता से खिलवाड़ करने का अधिकार किसी को नहीं दिया जा सकता है। उस मंजर को हम लोग ना याद करें तो बेहतर है। और उस घटनाक्रम पर मैं अपनी कोई टिप्पणी भी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन उस घटनाक्रम ने इतना अवश्य कहूँगा कि इंदिरा जी की जो कार्रवाई थी, ऑपरेशन ब्लू स्टार, वो देश हित में था, देश को एक करने के लिए था। कुछ व्यक्ति विशेष, कुछ संगठन, उग्रवादी संगठन, उनकी मांगों के आगे हम देश हित को तो नहीं बलि चढ़ा सकते ना। तो वो कार्रवाई उचित था, लेकिन दुर्भाग्य था कि इस देश ने इंदिरा जी को, उस प्रतिशोध की अग्नि ने इंदिरा जी को हमसे छीन लिया।
कहीं ना कहीं आज हम लोग के लिए एक बहुत बुरा दिन है। ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद देश की आयरन लेडी जिन्होंने भारत पाकिस्तान के रूप में दो देश को खंडित कर दिया, आज उनकी पुण्यतिथि है। हम अभी कांग्रेस भवन में थे और कहीं ना कहीं एक यादगार क्षण मेरे लिए भी है कि कांग्रेस के बीच आकर हम इंदिरा गांधी की ज़िंदगी के बारे में जानें। मैं कवि नीलेश, कैमरामैन शकील के साथ।